Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम maths की स्ट्रैटेजी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो, जैसे कि आपने इससे पहले वीडियो में देखा ही था कि जो एसएससी एग्ज़ाम कंडक्ट करने वाला है वो टेंटेटिवली जून या जुलाई में कंडक्ट करने वाला है इसी साल के। तो अभी हमारे पास अराउंड सिक्सटी टू सेवेंटी डेज़ हैं, तो सेवेंटी डेज़ के अराउंड टाइम हमारे पास बचा हुआ है। तो सेवेंटी डेज़ की स्ट्रैटेजी हम डिस्कस करेंगे maths के लिए कि कैसे हमें सेवेंटी डेज़ में पूरा maths कंप्लीट करना है और प्रैक्टिस करना है। ठीक है, सो आपको पता है टीयर वन में एसएससी ने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस पूछेगा जो कि फिफ्टी मार्क्स के होंगे, और टीयर टू में थर्टी क्वेश्चंस पूछेगा नाइन्टी मार्क्स के। सबसे पहले आपको अपना लेवल जानना है, तो इसमें क्या करना है, किरण की एक बुक आती है प्रीवियस ईयर की, तो किरण की प्रीवियस ईयर की बुक खरीद लेना। सारी बुक्स जितनी भी मैं आपको बताऊंगी वो सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ से आप चेक कर लेना। तो सबसे पहले किरण की जो प्रीवियस ईयर की बुक आती है उसको एज अ मॉक टेस्ट आपको लगाना है। कोई भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आपको लेना है, आपके अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट से आप ले सकते हैं। उसको टाइमर लगाकर उसको सॉल्व कीजिए और आपको अपना लेवल पता चल जाएगा। एटलीस्ट आपको अपने वीक एरियाज़ पता चल जाएंगे। या ऐसा भी हो सकता है कि आप बिल्कुल बिगनर हैं और आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, तो उससे आपको डरना नहीं है कि मेरे को पहले दिन ही मॉक टेस्ट सॉल्व करने के लिए बोल दिया, मैं ऐसे कैसे सॉल्व करूं। ऐसे नहीं सोचना है। ये सबसे पहले अपने आप को जानने के लिए मॉक टेस्ट हमें लगाना है। अगर हमें यही नहीं पता होगा कि हमें अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कहाँ से करनी है, तो हम उस प्रिपरेशन को कम टाइम में सही जगह पर नहीं पहुंचा सकते हैं। तो सबसे पहले अपने आप को जानना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि आप बिल्कुल बिगनर हैं, तो उस क्वेश्चन पेपर को जब आप सॉल्व करेंगे तो कुछ भी आपसे नहीं होगा, सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो ऐसा नहीं सोचना है कि मुझसे तो सॉल्व ही नहीं हुआ, मेरे को तो एक भी क्वेश्चन नहीं आया। That's good, at least you know कि आप बिगनर हो और आपको पूरी प्रिपरेशन बिल्कुल स्टार्टिंग से करनी है। और अगर आप कुछ क्वेश्चंस कर पाते हैं तो भी आपको पता चल जाएगा कि मुझे चीज़ें आती हैं बट थोड़ा सा ब्रश अप करने की ज़रूरत है, थोड़ा तो पढ़ना पड़ेगा। और ऐसे भी हो सकता है कि आप बहुत एक्सपर्ट लेवल पे आप इजीली उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पा रहे हैं, तो बस आपको रिविजन करना है, मॉक्स लगाने हैं। तो हमारा स्टेज वन यहाँ पे कंप्लीट होता है, उसमें हमें सिर्फ अपना लेवल जानना है। ठीक है, अब सारे लेवल्स के लिए हम अलग-अलग देखेंगे कि किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना है। अब हम स्टेज टू पे आ जाते हैं।
स्टेज टू है सिलेबस कंप्लीशन। जब आपको अपना लेवल पता चल जाएगा तो हो सकता है कि आप एक बिगनर हैं तो सिलेबस आपको कंप्लीट करना पड़ेगा पूरा, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा, पूरा फाउंडेशन बिल्ड करना पड़ेगा, अपना बेस बनाना पड़ेगा। आप इसमें आपको थर्टी डेज़ का टाइम मिलेगा, थर्टी डेज़ में आपको अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। अब सिलेबस क्या है, कहाँ से पढ़ें, ये सारे क्वेश्चंस दिमाग में आएँगे। तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि सिलेबस क्या है। तो एसएससी ने अपनी वेबसाइट पे एसएस सिलेबस दे रखा है, उसको भी एक बार हम देख लेते हैं कि सिलेबस है क्या। So basically two major parts हैं, अर्थमेटिक का पोर्शन है और Advance Maths का पोर्शन है। अर्थमेटिक के लिए RS AGGARWAL की एक बुक आती है QUANTITATIVE APTITUDE, वो आप फॉलो कर सकते हैं। उसमें अर्थमेटिक का पूरा पोर्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा। और एडवांस के लिए आप 9th एंड 10th की NCERTs कंप्लीट कर सकते हैं। बेसिकली ये बेस बिल्डअप करने के लिए है, ऐसा नहीं है कि इस लेवल के क्वेश्चंस वहाँ पे आएँगे, बट जिनको बिल्कुल भी कोई बेस नहीं है, कुछ आइडिया नहीं है, वो इन बुक्स को पढ़ सकते हैं और इन बुक से आपका बेस बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इवन आप नंबर सिस्टम भी 9th की NCERT से पढ़ सकते हैं। तो 9th की NCERT में नंबर सिस्टम दिया हुआ है और RS AGGARWAL से हो जाएगा ये। फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशंस ये भी RS AGGARWAL से हो जाएगा। एल्जेब्रा भी RS AGGARWAL से हो जाएगा। और ज्योमेट्री के लिए, और ये इसका जो लीनियर इक्वेशन वाला पार्ट है वो आप 9th की NCERT से भी पढ़ सकते हैं। बाकी जो ज्योमेट्री है वो NCERT से हो जाएगा। और नाइन टेंथ की मेंसुरेशन भी 9th की NCERT में दिया हुआ है, मेंसुरेशन भी 9th और 10th की NCERT में दिया हुआ है। ट्रिग्नोमेट्री के लिए आप 10th की NCERT पढ़ सकते हो। स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी भी 9th और 10th की NCERT में गिवन है। तो ये बेसिकली सिर्फ फाउंडेशन बनाने के लिए है, जिनके, जिनको बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, जिनका बेस ही नहीं है, उससे बहुत अच्छा फाउंडेशन बिल्ड हो जाएगा। आपको पता है सरकारी एग्ज़ाम, सरकारी किताब का फंडा। इसी पार्ट में आपको क्या करना है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि अपनी फॉर्मूला शीट बना लो, फॉर्मूला शीट प्रिपेयर कर लो। जिस जिस चैप्टर में जो जो इम्पोर्टेंट फार्मूलाज आते हैं ना, वो सब एक पेपर पे लिखते चले जाओ। सारे चैप्टर्स के लिए अलग-अलग एक फार्मूला शीट बनाते रहिएगा। और क्यूब्स की एक शीट बना लीजिए, क्यूब रूट की बना लीजिए, ऐसे ही स्क्वायर की और स्क्वायर रूट की भी शीट कंप्लीट कर लीजिए। और tables one to twenty five. Calculative paper आ रहा है तो कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग हमें करनी पड़ेंगी, उसके लिए ये सब चीज़ें हमें करनी ही पड़ेंगी। तो जो क्यूब्स हैं वो अराउंड फोर्टी तक या थर्टी तक कर लो और स्क्वायर्स भी फोर्टी थर्टी तक कर लो, जितना आप कर सकते हो, एटलीस्ट क्यूब्स थर्टी तक तो कर ही लेना, तो ये तो इम्पॉर्टेंट रहेगा ही। और क्यूब रूट्स कुछ कुछ वैल्यूज़ जो होती हैं स्क्वायर और स्क्वायर रूट की, जो आपके क्वेश्चंस में आए बार बार यूज़ हो रही हैं, उनका शीट बना लेना, जैसे root two, root three, root five, तो कुछ वैल्यूज़ होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए, उनकी जैसे जैसे क्वेश्चंस में आते जाते हैं ना, उनको एक जैसे कोई भी एक स्क्वायर या स्क्वायर रूट या क्यूब रूट यूज़ हो रहा है, उसको एक पेपर पे लिखते चले जाना, तो उसी शीट में आपको बार बार ऐड करते जाना है। जैसे जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे आगे, जब हम प्रैक्टिस की बात करेंगे तो उसी तरीके से आपको उसी में उस शीट में ऐड करते रहना है। तो वो शीट बहुत इम्पॉर्टेंट होगी लास्ट तक के लिए। आप जब हम एग्ज़ाम में रिवीजन करेंगे तो रिवीजन के टाइम पे वो शीट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहेगी। तो यहाँ पे स्टेज टू कंप्लीट हो गई है, हमारा जो सिलेबस है, जो बेस है, वो पूरा बिल्ड हो गया है। जिनका बेस क्लियर है वो इस पूरे पार्ट को स्किप कर सकते हैं, और जिनको लग रहा है कि सिर्फ उन्हें कुछ टॉपिक्स ही पढ़ने की ज़रूरत है, कुछ ब्रश अप करने की ज़रूरत है, वो उन टॉपिक्स को ब्रश अप करके जल्दी से स्टेज थ्री पे आ सकते हैं। अब स्टेज थ्री देख लेते हैं। स्टेज थ्री है प्रैक्टिस। अब सिलेबस आपको पता चल गया, सिलेबस कंप्लीट कैसे करना है ये पता चल गया, सिलेबस आपने कंप्लीट कर भी लिया, तो पूरा स्टेज टू तक आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। अब जो आपने पढ़ा है उसको अप्लाई करने का टाइम आ गया है। अप्लाई करने के लिए क्या करना है, मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट आप ऑनलाइन ले लीजिए। एग्ज़ाम में ऑनलाइन पेपर सॉल्व करना है तो ऑनलाइन ही मॉक आपको लगाने चाहिए। उससे जो एग्ज़ाम प्रेशर है उसको फेस करने की हैबिट हो जाती है। कोई से भी ऑनलाइन मॉक टेस्ट ले सकते हैं, ऑलिव बोर्ड के ले सकते हैं या फिर टेस्ट बुक के ले सकते हैं। मैं ऐसे कोई रेकमेंड नहीं कर रही हूँ कि इसको ही लेना। वैसे टेस्ट बुक का लेवल अच्छा है। टीयर टू के लिए मैंने Paramount के ही किए थे, उनका लेवल उस टाइम पे तो अच्छा होता था। आई थिंक बहुत सारे तो वीकली फ्री टेस्ट पेपर भी देते हैं, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो कोई भी एक मॉक टेस्ट आपको सॉल्व करना है और एक रहेगा प्रीवियस ईयर। एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है आपको टाइमर लगाकर।
तो आप जब एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो उससे क्लियर हो जाएगा कि क्वेश्चंस किस तरह के एसएससी पूछता है। तो जो टारगेट क्या है एसएससी, अगर एसएससी टारगेट है तो एसएससी कैसे क्वेश्चंस पूछता है वो हमें पता होना चाहिए। उसके लिए एसएससी के प्रीवियस ईयर हमें करने ही करने हैं, तो वो टाइमर लगा के और उन प्रीवियस ईयर को कंप्लीट करो। बाकी एक लेवल अप भी जाना है जिससे कि एग्ज़ाम जब हम दें तो वो इजी लगे। अगर घर पे हम इजी चीज़ें सॉल्व करेंगे तो एग्ज़ाम सेंटर में बहुत डिफ़िकल्ट लगेगा पेपर। तो अगर घर पे ही हम डिफ़िकल्ट चीज़ें सॉल्व करके जाएंगे तो एग्ज़ाम में जो पेपर एसएससी पूछेगा वो इजी लगेगा। तो उसके लिए एक लेवल अप प्रेपरेशन हमें रखनी होगी या टू लेवल अप भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा ऊपर नहीं जाना है, बट हाँ थोड़ा बहुत, थोड़ा हमें अपनी प्रैक्टिस ज़्यादा ही रखनी है जिससे कि हम मेरिट में ऊपर से ऊपर आ सकें, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स हम लेके आ सकें। इम्पॉर्टेंट मॉक टेस्ट लगाना तो है ही, उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उसका एनालिसिस। अगर आपने मॉक टेस्ट लगा लिया और एनालिसिस नहीं करा तो इसको करने का कोई फ़ायदा नहीं है। एनालिसिस आपको नहीं करना है तो फिर आप मॉक टेस्ट मत लगाइए, रहने दीजिए। एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना जो ये आपने टाइम लगाया है ये वेस्ट है। तो हमें ग्रो भी करना है, ग्रो करने के लिए वीकनेस पता होनी चाहिए। वीकनेस अगर हमें पता चलेगी मॉक से, और जब हमें वीकनेस पता चलेगी तो हम उस पर काम करेंगे कि हमें एक्चुअली कौन-कौन से टॉपिक्स हमारे वीक हैं, उन पर हमें काम करना है। एनालिसिस हम देखें तो एनालिसिस में आराम से जितना जितना टाइम आपको लगता है उसको पेपर के सॉल्यूशन को एनालिसिस करने में पूरा टाइम लीजिए, अच्छे से उसको एनालाइज कीजिए। अब एनालाइज करना कैसे है, एक एक क्वेश्चन को आपको देखना है, उसका सॉल्यूशन देखना है कि मैंने कैसे किया और सॉल्यूशन होना क्या था। जो क्वेश्चंस आपके गलत होते हैं उनके सॉल्यूशंस देखने हैं, और जो क्वेश्चंस आपको लगता है कि मैं जल्दी कर सकता था लेकिन मुझे ज़्यादा टाइम लगा करने में, उनका सॉल्यूशन भी आपको देखना है कि ये क्वेश्चन को मैंने ज़्यादा लंबे तरीके से कर दिया बट इसका ये शॉर्टकट ज़्यादा अच्छा है जो सॉल्यूशन में अगर दिया हुआ है तो इससे मुझे कम टाइम लगेगा। अगर आपने ये काम कर लिया तो आई कैन गारंटी कि आपका सिलेक्शन होगा ही होगा। इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और आप बिलीव नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। मैंने खुद भी यही किया था, जो क्वेश्चंस आपके गलत होंगे उनके नोट्स बनाने हैं, एक शीट लेनी है, उन पे सारे अपने जो क्वेश्चंस आपके गलत होते जाएँगे ना मॉक टेस्ट में, वो आपको शीट पर लिखने हैं और उनके सॉल्यूशंस भी लिखने हैं। चैप्टर वाइज शीट बनानी है और उस पर जितने भी आपके इनकरेक्ट क्वेश्चंस हैं उनके नोट्स बनाने हैं। लास्ट में उसको रिवाइज करना है। ट्रस्ट मी, टीयर टू तक के लिए आपको कोई तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अभी से आपकी टीयर टू की तैयारी भी हो जाएगी। अब बहुत इंपॉर्टेंट बुक आती है class notes by Rakesh Yadav. ये जो बुक है ये तो मतलब गीता है। क्वेश्चंस को किस तरीके से हम शॉर्टेस्ट टाइम पॉसिबल में कर सकते हैं वो राकेश यादव के क्लास नोट्स से आपको पता चल जाएगा। जिनका बेस ऑलरेडी स्ट्रांग होगा वो डायरेक्ट Rakesh Yadav Sir की बुक उठाओ, उसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। जिनका थोड़ा वीक है वो पहले बेस करेंगे क्योंकि उन्हें फिर बुक समझ नहीं आएगी। अगर उनको बुक समझ आ रही है तो बुक स्टार्ट कर दो, और अगर बुक समझ नहीं आ रही है तो पहले वो NCERT और RS AGGARWAL आप कर सकते हो, वरना ये बुक स्टार्ट करो, क्लास नोट्स कंप्लीट करो, बहुत अच्छी बुक है। एडवांस के जो ज्योमेट्री वाला पार्ट है उसके लिए Paramount वाली एक बुक आती है ना एडवांस मैथ की, उससे ज्योमेट्री वाला पार्ट कर सकते हो, वो बहुत अच्छा दिया हुआ है। तो इन फोर्टी डेज़ में आपको राकेश यादव की ये वाली बुक और Paramount वाली जो बुक है उसमें जो ज्योमेट्री वाला पार्ट है ये आपको कंप्लीट करना है और डेली के दो मॉक टेस्ट देने हैं, जिसमें से कि एक प्रीवियस जिसमें से कि एक प्रीवियस ईयर पेपर होगा और एक मॉक टेस्ट होगा। सो बेसिकली इसको कंप्लीट करने के लिए आपको फोर्टी डेज़ लगेंगे और ऐसा नहीं है कि आपको फोर्टी डेज़ ही करना है उसके बाद तो आप एक्सपर्ट हो जाएँगे। जब तक एग्ज़ाम नहीं आता है तब तक आपको यही रूटीन फॉलो करना है। जो भी आप नोट्स बनाएँगे डेली उनको रिवाइज करते हुए चलना है। जो मैंने नोट्स आपको बोले थे, क्वेश्चंस जो आपके गलत हो रहे हैं उनके जो आप नोट्स बनाएँगे, या जो फार्मूला शीट्स हैं, क्यूब्स हैं या परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन्स हैं, राकेश यादव के क्लास नोट्स में सारी ये सारी कन्वर्जन्स भी बहुत अच्छे से दी हुई हैं परसेंटेज की। तो वो सारे नोट्स की जो शीट्स होंगी वो आपको डेली रिवाइज करते हुए चलना है, जिससे कि लास्ट तक आपको वो एक अलग टास्क ना बन जाए कि ये भी कंप्लीट करना है। तो रिवीजन उसको साथ साथ लेकर चलेंगे तो वो लास्ट में इजी लगेगा। तो जब आप डेली उन नोट्स को रिवाइज करेंगे तो आप अपने मॉक्स में भी बहुत इंप्रूवमेंट देखेंगे, क्योंकि आप डेली रिवाइज कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि you are waiting for the last day to revise all the things, आप स्टार्टिंग से रिविजन कर रहे हो। लास्ट में एक और एड ऑन मैं देना चाहूँगी, बहुत अच्छी ऐप है ग्रेड अप, अब बाय बायजूस है।
आपको play store पे मिल जाएगी, ये एंड्रॉयड फ़ोन पे ही अवेलेबल है। इसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी दिए हुए हैं, उनको आप अटेम्प्ट कर सकते हो, अटेम्प्ट मोड में है। बाकी इसमें शॉर्ट क्विजेस दिए हुए हैं, वो बहुत ही अच्छे हैं। खुद ग्रेड अप बहुत यूज़ किया है प्रैक्टिस के लिए, इससे बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। इसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी रहते हैं, थोड़ा इनके खुद के क्वेश्चंस भी रहते हैं, तो उससे क्या होता है, और इनके सोल्यूशंस भी वो दिए रखते हैं, तो उससे क्या होता है कि एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इंग्लिश की स्ट्रैटेजी। Thank you.